दोस्तों, आदरणीय सर, डिस्टिंग्विश्ड स्पीकर्स, मैं Hindi में बोलूँगा। I hope you can bear with me. Dream to reality, सपने कई तरह के होते हैं और जब हम आप लोगों की उम्र में थे कई तरह के सपने देखते हैं। सपने करियर के देखते थे, सपने अपनी गर्लफ्रेंड्स के बारे में देखते थे, सपने ये देखते थे कि हम एक अच्छा करियर बिल्ड करें। मेरा एक दोस्त है, मैं भी साइंस साइड से हूँ, मैंने भी अपना बीएससी होलकर साइंस कॉलेज से किया था। तो मेरी स्कूलिंग बहुत छोटे-छोटे जगहों पर हुई। मैं ट्राइबल विलेज में मेरे फादर प्रिंसिपल थे, तो मैं बहुत छोटे-छोटे गांव में पढ़ा हुआ हूँ। और उन छोटे गांव में पढ़ते वक्त मुझे एक सीख मिली। हम लोग नीचे बैठते थे, स्कूल में कोई बेंच नहीं होती थी, कनेक्टिविटी बड़ी पुअर थी, गांव में बसेस नहीं आती थी। ऐसे हालात में मैंने अपनी पढ़ाई पूरी की। सपने के बारे में हम सोचते भी नहीं थे। आप लोग बहुत लकी हैं जो इतने बड़े इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हैं, लेकिन फिर भी हमने कॉलेज तक आते आते हमने सपनों के बारे में सीखा, करियर क्या चीज़ होती है, फोकस क्या चीज़ होता है। और सपने हर, हर किसी को देखना चाहिए। इस दुनिया में सपने ही वो चीज़ हैं जो आपको मंजिल तक पहुंचाते हैं। अगर आप सीखना बंद कर देंगे तो जीतना बंद कर देंगे। जब तक आप में सीखने की इच्छा है तब तक आप में जीतने की इच्छा है। और सपनों को मंजिल तक पहुंचाने के लिए आपको किन-किन चीज़ों पर काम करना चाहिए। लोगों ने सपने देखने शुरू किए। मैं थोड़े से पॉलिटिकल एग्जाम्पल्स देता हूं आपको। भारत के प्रधानमंत्री बने नरेंद्र मोदी, उन्होंने पूरे देश के 125 करोड़ लोगों को एक सपना दिखाया। वो सपना क्या था? एक लाइन में बताओ यार, आप तो अच्छे दिन आने वाले हैं। और उसके लिए उन्होंने क्या नारा दिया? अब की बार। ये कनेक्ट था। वो कनेक्ट आपको अपने अंदर जोड़ना है और उस बंदे से जोड़ना है जो आपके करियर का सीधा मददगार होगा। मैं शिकागो था जब बराक ओबामा का 2012 के अंदर री इलेक्शन हुआ था। हमारे यहाँ इनकम्बेंट प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर बहुत कम आते हैं, लेकिन अमेरिका में कई इलेक्शंस में ट्रेंड है कि जो इनकम्बेंट होता है वो अपने इलेक्शन में जरूर जीत के आता है। और उन्होंने क्या सपना दिखाया आपको पता है? पूरे अमेरिका को यस वी कैन. उम्मीद, आपके अंदर भी वो उम्मीद होनी चाहिए हर चीज़ को करने की, वो पैशन होना चाहिए हर चीज़ को अपने अंदर ढालने का, वो डेडिकेशन होना चाहिए हर चीज़ को कर गुजरने का। आपके अंदर वो करेज होना चाहिए कि आप खड़े होकर कह सकें कि हाँ मैं कर सकता हूं। वैसे मोदी जी ये क्लेम करते हैं कि ये नारा उन्होंने 2001 में दे दिया था, यस वी कैन. आपने सुनी है ना वो कंट्रोवर्सी? उन्होंने वाइब्रेंट गुजरात के दौरान ये नारा दिया था 2002 में, ऐसा वो क्लेम करते हैं। मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाता हूं। मुझे देश और दुनिया में लगभग हर कोने में ट्रैवल करने का मौका मिला है जहां पे मैं, मैंने रिपोर्टिंग की है। आपको याद होगा अंडमान निकोबार में एक बहुत बड़ी सुनामी आई थी। वो कई हिस्सों में आई थी देश के, तमिलनाडु में आई थी, लेकिन अंडमान निकोबार में उसका असर सबसे ज़्यादा था। वहाँ पर जब मैं गया तो सुनामी का इफेक्ट पाँच छः दिन हो चुके थे, इफेक्ट धीरे धीरे घट रहा था क्योंकि जो सुनामी आई थी वो आके जा चुकी थी पूरी तरह। वहाँ पर एयरपोर्ट के बाहर मुझे एक आदमी रोता और बिलखता मिला, बुरी तरह रो रहा था, दहाड़े मार के रो रहा था। उसको मुझे देखा नहीं गया। मैंने उससे पूछा क्या हुआ? बोले साहब मेरा पूरा परिवार मर चुका है, मेरी एक भतीजी है जो एक आइलैंड पे फंसी हुई है, मुझे बड़ी मुश्किल से जानकारी मिली है इस आइलैंड पे फंसी है, उसका नाम अलमास है, मेरी कोई कनेक्टिविटी नहीं है, मैं किसी से मदद की गुहार नहीं लगा सकता, लेकिन मुझे पता है कि आर्मी के चौपर वहां जा रहे हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर वहां जा रहे हैं, आप कुछ भी करके मेरी मदद करिए। हमने उस बिलखते हुए आदमी की स्टोरी बनाई और उसको एक कैंपेन के तरह चलाया। उस वक्त मैं एडिटर था आज तक न्यूज़ चैनल का, और हमने उस कैंपेन को चलाया दो दिन, अलमास को बचाना है। वहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर थे मिस्टर राम कापसे। मिस्टर राम कापसे ने वो स्टोरी देखी। अगले दिन वो उस आइलैंड पे लैंड करे, उस छः साल की बच्ची को बचा के लाए। जब वो बचा के लाए तब मैंने उस बच्ची, जब वो नॉर्मल हो गई तो उससे बात की और उसने बोला मैं टीवी पे बात करना चाहती हूँ, मैं बोलना चाहती हूँ। जबकि उस बच्ची का इंटरव्यू लेने से मैं हिचक रहा था। मैं इसलिए हिचक रहा था क्योंकि वो एक नेचुरल कैलामिटी से गुजरी है, उसके माँ बाप, भाई बहन, तीन भाई बहन थे, तीनों की मौत हो चुकी है, वो एक पेड़ की डाली पर लटक कर 48 घंटे सर्वाइव करके बची है। ऐसी बच्ची से मैं क्या बात करूं?
उसको टेलीविजन पे मैं कैसे लाऊं? और मैं ये सोच सोच के परेशान था कि मैं उससे कैसे बात करूं, लेकिन उसने बोला नहीं अंकल मैं बात करना चाहती हूं। छह साल की बच्ची के अंदर इतनी समझ थी। और जब मैंने उससे पूछा, मैं उससे पूछा कि आप कैसे बची, क्या, क्या हुआ आपके साथ, उसने मुझे सब कुछ बताया। और आखिरी में उसकी जो लाइन थी कि मैं सुनामी में जितने लोग फंसे हैं उनसे सिर्फ यही उम्मीद करती हूं कि हिम्मत मत हारना। यह बहुत बड़ी लाइन कही उसने, हिम्मत मत हारना। और मैं ये लाइन हर जगह रिपीट करता हूं। मैं इसलिए रिपीट करता हूं क्योंकि मैं आपसे भी यही उम्मीद करता हूं कि हिम्मत मत हारना। जिंदगी में बड़े संकट हैं, जिंदगी में बड़े उतार चढ़ाव हैं, जिंदगी बहुत अप्स एंड डाउन दिखाती है। हो सकता है आप बहुत अच्छे इंस्टीट्यूट में आपको पहला जॉब मिले, बहुत अच्छा पैकेज मिले, लेकिन उसके बाद आपको जिंदगी की रियलिटी से का सामना करना पड़े और उसके बाद आपको बहुत सारी ऑफिस पॉलिटिक्स का सामना करना पड़े। मैं बहुत हार्ड फैक्ट्स आपको Life के बता रहा हूं। बड़ी ड्रीम टू रियलिटी में जाने में, एक कंपनी का सीईओ बनने में आपको बहुत सारी जद्दोजहद का सामना करना पड़ेगा, आपको बहुत सारी मुश्किलों से गुजरना पड़ेगा। लेकिन उस पूरी मुश्किलों के दौरान आप कभी हिम्मत मत हारना। और मैं आपको दूसरा मंत्र देना चाहता हूं, वो मंत्र यह है, there is no shortcut in life. There is no shortcut in life at all. अगर आपको लगता है कि कोई आदमी आराम से मंजिल तक पहुंच जाता है तो नहीं। और आजकल सब कुछ क्या डिपेंड करता है? सब कुछ डिपेंड करता है आपकी टेक्नोलॉजी पे। फेसबुक किसने बनाया? कितने साल की उम्र है उसको? मेरे ख्याल से तैंतीस साल की उम्र है उनकी। फ्लिपकार्ट किसने बनाया? कितनी उम्र है उनकी? बस। कहने का मतलब यह है कि जिस आइडिया का वक्त आ गया है उसको कोई नहीं रोक सकता, कोई नहीं रोक सकता। दूसरा मैं आपको बताना चाहता हूं कि your brain power is key. There is no shortcut in the life and your brain power is the key. मैं शॉर्टकट के लिए क्यों कह रहा हूं? आप देखिए कि जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी लोग होते हैं वो क्या करते हैं। आपको पता है जब बराक ओबामा आए थे और नरेंद्र मोदी का जो मीटिंग हुआ था, जो उनकी चाय पे चर्चा हुई थी, उसमें डिस्कशन क्या हुआ था दोनों के बीच, ज्यादा आपको पता है? बराक ओबामा ने नरेंद्र मोदी से क्या पूछा था?
बराक ओबामा ने नरेंद्र मोदी से पूछा था, आप कितने घंटे सोते हैं? और ओबामा से नरेंद्र मोदी ने भी यही पूछा था, आप कितने घंटे सोते हैं? दोनों इस बात को स्टडी करना चाहते थे कि कौन कम सोता है। तो ओबामा ने क्या कहा पता है? आप अभी नए नए हैं ना, इसलिए मुझसे कम सोते हैं, मुझे छह साल हो गए हैं, आप भी थोड़ा ज्यादा शुरू कर देंगे सोना जब आपको भी चार साल के ऊपर हो जाएगा। मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि जितने भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी लोग हैं, अगर आपकी उनकी Life हिस्ट्री पढ़ेंगे, अगर आप उनको देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि उनकी जिंदगी के पीछे कितनी मेहनत है। मैं प्रधानमंत्री मोदी को 1995 से जानता हूँ और मैंने देखा है कि उन्होंने जिंदगी में कितना स्ट्रगल किया है। जब वो बीजेपी के जनरल सेक्रेटरी बन के आए थे, उनकी पर्सनालिटी में एक पूरा रिफॉर्म हो गया है। वो रिफॉर्म किस तरीके से हुआ है? Study, study and study. पहले उन्होंने पढ़ा चाइना के बारे में, जापान के बारे में, अमेरिका के बारे में। पहले उन्होंने पढ़ा पब्लिक मूड के बारे में, पब्लिक सेंटिमेंट के बारे में, पब्लिक स्पीकिंग के बारे में। आज वो बेहतरीन कम्युनिकेटर है। तीसरा मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपको एक्सेल करना है Life के अंदर तो आपको कम्युनिकेट करना आना चाहिए। हार्ड वर्क हो गया, there is no shortcut in life हो गया। तीसरा कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन बहुत जरूरी है। भले से आप टेक्नोलॉजी की फील्ड में हैं, मैं जानता हूँ टेक्नोलॉजी का अल्टीमेट बेनिफिट एंड यूजर के पास होना चाहिए। अगर एंड यूजर के पास टेक्नोलॉजी का अल्टीमेट बेनिफिट नहीं होगा तो आपकी टेक्नोलॉजी वो फेल है। चाहे आप स्पेस साइंटिस्ट हो, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि आपका एंड यूजर कौन है। आपने एक सैटेलाइट लॉन्च किया, वो स्पेस में गया, लेकिन उससे आपके घर का टीवी चल रहा है, वो आपका एंड यूज हुआ। उससे कम्युनिकेशन का इंटरनेट टावर जुड़ रहा है, वो एंड यूज हुआ। अभी फोर जी का ऑप्शन होने वाला है, आप में से कई लोगों को उससे नए नए जॉब मिलेंगे, मोटी मोटी सैलरी के जॉब मिलेंगे। फर्स्ट और सेकंड वीक में है फोर जी का ऑप्शन, और कई सारे जॉब अपॉर्चुनिटीज अब तक रुके हुए हैं उसके चलते। आपके लिए बहुत अच्छा मौका है, आपकी बैच के लिए बहुत अच्छा मौका है, क्योंकि तब बड़ा बड़ा कंपनियाँ जो हैं अपने यहाँ जॉब ऑफर करेंगी। पाँच मिनट का वक्त बचा है, मैं समअप करता हूँ जल्दी से। टाइम की बाउंडेशन में कभी-कभी बहुत दिक्कत होती है, लेकिन हमारा काम होता है कि अपने काम बात को जल्दी से जल्दी ख़त्म करना।
तो कम्युनिकेशन आपके स्किल्स वो होना चाहिए कि आप जो कहना चाहते हैं, आप जो कर रहे हैं, वो अपने सुपीरियर्स को कैसे कम्युनिकेट करें। बहुत अच्छी बात है कि अपने कम्युनिकेशन को आप पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में बनाते हो, बट वर्बल स्किल्स भी होने चाहिए आपके पास। वर्बल स्किल्स भी बहुत जरूरी है। ये आप तब समझोगे जब आप अपने बॉस के पास बैठोगे और उससे घंटों बात करने की ताकत आपके पास होगी, तभी आप उसको इंप्रेस कर पाओगे, नहीं तो आप उसको इंप्रेस नहीं कर पाओगे। मैं छोटी-छोटी चीजें जानना चाहता हूं आपसे। आपको पता है भारत में सबसे पहले लाइव कमेंट्री की शुरुआत हुई थी? आपको पता है भारत का सबसे पहला लाइव कमेंटेटर कौन था? Any guess? मैं क्लू देता हूं आपको, way back to Mahabharat days, right? It goes to history, our communication skills. आपको पता है एविएशन इंडस्ट्री की शुरुआत भी भारत में हुई थी। आपके महाभारत रामायण के अंदर उसका पहला एग्जाम्पल दिखता है, पुष्पक विमान। We are far ahead in technology with anyone. अभी भी साइंटिस्ट इस बात को रिसर्च कर रहे हैं, जो बिग बैंग थ्योरी आप बताते हैं, वो बिग बैंग थ्योरी कहां से निकलती है? हमारे शिव पुराण से। दुनिया का फर्स्ट न्यूक्लियर वॉर किसको बताया जाता है? महाभारत में जो कुरुक्षेत्र के अंदर कौरव और पांडव की लड़ाई हुई थी, वरना इतने कम दिन में इतने लोग मारे ही नहीं जाते। ये ऐसे छोटे-छोटे फैक्ट्स हैं जो बताते हैं कि हम लोग इनहेरेंटली कितने रिच थे। अटल बिहारी वाजपेयी ने कहा था 2020 तक भारत एक सुपर पावर बनेगा। यही बात डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने कही थी और मेरे ख्याल से हम बनने जा रहे हैं, क्योंकि देश के पास आपसे आप जैसा ब्रेन पावर है। अंत में अपनी बात मैं खत्म करना चाहूंगा कि मैं किस एंड यूजर की बात कर रहा हूं। मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं। हमारे टेलीकॉम मिनिस्टर कौन है? रविशंकर प्रसाद। चार दिन पहले हमारे एक सेमिनार में आए थे। मैंने उनके साथ काम किया जब मैं डीडी न्यूज़ का हेड था और मैंने डीडी न्यूज़ लॉन्च किया था, तब वो हमारे आईएनबी मिनिस्टर थे। उनके पास बनारस के एक छोटे गांव से एक जुलाहा आया था, कभी उनका क्लाइंट रहा होगा, वकील भी हैं बहुत बड़े। वो इलिटरेट था, उसको ना पढ़ना आता था ना लिखना आता था, लेकिन उसको फिक्र क्या थी? मुस्लिम था वो, उसको फिक्र थी कि इराक के अंदर जो चल रहा है उससे वो बहुत डरा हुआ है। उसने उसके सेंटिमेंट्स को बहुत प्रभावित किया है।
बाद में हो तो जो कॉन्फ्लिक्ट इराक के अंदर चल रहा था, होम वॉर चल रही थी, दुनिया भर की टेररिस्ट एक्टिविटी चल रही थी, अटैक किया जा रहा था एक कम्युनिटी से दूसरी कम्युनिटी को। रविशंकर जी ने कहा, ना तुम पढ़ सकते हो, ना तुम लिख सकते हो। बोले, साहब टीवी पे देखता हूँ और इंटरनेट पे देखता हूँ। उनको बड़ा आश्चर्य हुआ। उसने तुरंत अपना स्मार्टफोन निकाला, स्मार्टफोन पे उसने देखा और स्मार्टफोन पे देखने के बाद उसने यूट्यूब से एक इराक का वीडियो निकाला और इराक का वीडियो निकालने के बाद उन्होंने रविशंकर प्रसाद जी को दिखाया और रविशंकर प्रसाद जी को दिखाने के बाद बोला, देखिए ये हो रहा है इराक के अंदर। ये पावर है जो टेक्नोलॉजी ने भारत के एक आम आदमी को दिया है। 125 से 127 करोड़ हो गए हैं, उनको दिया है। इस पावर को आप महसूस करिए, उसी पावर को आप लोगों को आगे बढ़ाना है। आप लोगों की लाइफलाइन भी स्मार्टफोन है कि नहीं है? दोस्तों से चैट करना हो, गर्लफ्रेंड से चैट करना हो, घर पे बात करनी हो, वैसे ही सब लोगों की लाइफलाइन अब स्मार्टफोन बनती जा रही है। दूसरी चीज इंटरनेट कनेक्टिविटी। आई होप आप इस टेक्नोलॉजी के मास्टर हो और इसको और फास्टर किसी भी तरीके से आगे बढ़ाओगे। लास्टली मैं एक बात कहना चाहता हूं, दुनिया में कोई चीज इंपॉसिबल नहीं है, कोई भी चीज, अगर आप शिद्दत से कोशिश करो तो। लेकिन अगर आप कोशिश करना भूल जाओ या कोशिश करने के लिए मेहनत ना करो तो मुश्किल है। टाइम खत्म हो रहा है, वरना और बात करता, मुझे बात करना बहुत अच्छा लगता है। बहुत कहानियां सुनाने को थी, भारत से लेके अमेरिका, अमेरिका से लेके इराक, इराक से लेके अफगानिस्तान। लेकिन अंत में दो लाइन कहूंगा आपको, मुझे इसने बड़ा इंस्पायर किया। रॉबर्ट फ्रॉस्ट की लिखी हुई कविता है, उसका मैं Hindi में ट्रांसलेशन करता हूं। वो है woods are lonely dark and deep, but उसका Hindi ट्रांसलेशन ये है, वनपथ है प्रीवर घोर अंधेरे और घनेरे, लेकिन वायदे जो हैं करने पूरे, और दूर जाना है हमको सोने से पहले, मीलों मीलों और मीलों। बहुत बहुत शुक्रिया।